नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
यहाँ पर हमें दिया गया है कि इस असमिका को आलेखीय विधि से हल कीजिए। तो जब भी हमें ऐसा करना होता है, सबसे पहले हम यहाँ पर इस समीकरण को लिखेंगे और इसके संगत जो रेखा आएगी उसे ग्राफ पर खींचेंगे। तो हमें यहाँ पर इसके संगत रेखा को खींचना है, तो इसके लिए हमें यहाँ पर इसके निर्देशांक निकालने होंगे। तो इसे हम कैसे निकालेंगे? तो यदि हम x को पहले जीरो रखते हैं तो यहाँ पर ये जीरो हो जाएगा, y का मान कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। ऐसे ही एक बार हम y को जीरो रखते हैं तो ये जीरो हो जाएगा, तो x का मान कितना आ जाएगा? दो। ठीक है, यानी कि हमें दो निर्देशांक मिले, कौन कौन से? जब x जीरो है तो y तीन है, यानी कि जीरो तीन, ये कहां पर मिलेगा? Y अक्ष पर, तो यहां पर हमें मिल जाएगा जीरो तीन। और एक हमें निर्देशांक मिला है दो जीरो, ठीक है, तो यहां पर ये मिल गया हमें टू जीरो। अब इन दोनों को जोड़ते हुए जो रेखा आएगी वो हम किस तरीके से खींचेंगे? तो देखिए ये रेखा आ गई किस समीकरण की, तो वो समीकरण आप यहाँ पर लिख दीजिए। क्या इतना क्लियर है? अब आते हैं असमिका पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि असमिका में यहाँ पर क्या है, ये है सुनिश्चित असमिका। और जब भी सुनिश्चित असमिका होती है तो जो रेखा हम खींचते हैं वो बिंदुवत होती है। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, इसे डॉटेड खींचेंगे।
बिंदुवत। समझ में आया क्यों? क्योंकि असमिका में यहाँ पर सुनिश्चित असमिका है, इसीलिए। यदि यहाँ पर बराबर का चिन्ह होता तो आप इसे गाढ़ी रेखा खींचते। ठीक है, अब आएँगे हम कि इसका आलेख्य हल क्या होगा इस असमिका का। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप निर्देशांक ले लीजिए मूल बिंदु के, जो कि क्या होते हैं, ये होते हैं। आप इस असमिका में ये रखिए और देखिए क्या ये यहाँ पर इसे संतुष्ट कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा तीन और x की जगह क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, प्लस टू और y की जगह भी जीरो आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर इस तरीके से आप लगा दीजिए। अब ये कितना आएगा, ये हो गया जीरो और ये भी हो गया जीरो, तो ये आ गया जीरो जो है वो छह से अधिक है। क्या ये सत्य है? नहीं। यानी कि जो मूल बिंदु के निर्देशांक हैं वो इस असमिका को संतुष्ट नहीं करते हैं। ठीक है, और मूल बिंदु कौन से तल में था? इसके निचले तल में, इस रेखा के निचले तल में, यानी कि जो हमारा हल है वो इस रेखा के ऊपरी तल में होगा। कहां पर होगा? इस तल में होगा। क्या इतनी बात क्लियर है? और ध्यान रहे, इस रेखा पर आने वाले बिंदु भी इस असमिका के हल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये क्या है, बराबर का चिन्ह नहीं है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ इस तल में जितने भी बिंदु हैं वो इस असमिका को संतुष्ट करते हैं। अब आते हैं अगले प्रश्न पर, जो कि है द्विविमीय तल में असमिका, और यहाँ पर यह असमिका दी गई है, इसका आलेखन विधि से हल कीजिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें इस समीकरण के लिए ग्राफ में एक रेखा खींचनी होगी, है ना, और इसके लिए बिंदु क्या आ जाएंगे? तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमें एक ही चर दिख रहा है, यानी कि हम इसे ऐसे ही सॉल्व कर देंगे। ये आ जाएगा तीन एक्स बराबर छह, क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा x बराबर दो, यानी कि हमें x बराबर दो की रेखा को ग्राफ पर खींचना है। तो यहाँ पर ये ग्राफ है, x बराबर दो की लाइन किस प्रकार से बनेगी, तो x दो यहाँ पर है, यानी कि इस प्रकार से हमें क्या मिल जाएगी, x बराबर दो की लाइन। तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि ये x बराबर दो की लाइन है। अब आप मुझे ये बताइए कि यहाँ पर जो ये रेखा है ये ऐसे ही रहनी चाहिए या इसे बिंदुवत कर दे?
तो इसके लिए हम देखते हैं असमिका को। असमिका में आप देख सकते हैं कि इस चिन्ह के साथ बराबर भी है, यानी कि इस रेखा पर आने वाले सभी बिंदु इस असमिका को संतुष्ट करते हैं, तो ये गाढ़ी लाइन ही रहेगी। क्या इतना क्लियर है? अब आप देख सकते हैं इस रेखा ने क्या कर दिया, एक्स वाई प्लेन को दो तलों में विभाजित कर दिया। तो मान लीजिए हम इस तल का ये बिंदु जो मूल बिंदु है, इसके निर्देशांक ये हैं। चलिए देखते हैं कि क्या ये बिंदु इस असमिका को हल करते हैं। तो कैसे देखेंगे, तीन और x की जगह आ जाएगा जीरो माइनस सिक्स जो कि जीरो से अधिक या बराबर है, ये हो जाएगा जीरो, यहाँ पर आ जाएगा माइनस सिक्स, ये अधिक या बराबर है जीरो के। तो क्या ये सही है? क्या माइनस सिक्स जीरो से अधिक होता है? नहीं होता है, यानी ये कैसा है? असत्य है। यानी कि इस तल का हमने एक बिंदु लिया और देखा कि वो इस असमिका को संतुष्ट नहीं करता है, यानी कि इस असमिका के लिए जो हल होगा वो कौन सा तल में आएगा? दाएं अर्धतल में आ जाएगा। तो इसे हम यहाँ पर क्या कर देंगे, छायांकित कर देंगे। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर इसके असमिका के हल को छायांकित कर दिया है। अब आते हैं अगले प्रश्न पर। ये कहता है कि y दो से कम है, इसको आलेखन विधि से हल कीजिए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले हमें यहाँ पर y बराबर दो की रेखा खींचनी होगी। तो चलिए हम यहाँ पर xy तल देखते हैं। तो y बराबर दो की रेखा कहाँ से जाएगी, यहाँ से जाएगी, और यहाँ पर आप लिखेंगे कि ये y बराबर दो की रेखा है। अब आप मुझे ये बताइए कि ये रेखा बिंदुवत होनी चाहिए थी या गाढ़ी होनी चाहिए थी? तो ये हम देखते हैं असमिका से। यहाँ पर ये एक सुनिश्चित असमिका है, तो यहाँ पर बिंदुवत रेखा आएगी। क्या इतनी बात क्लियर है? तो इसे हम यहाँ पर इस प्रकार से कर देंगे। अब यदि हमें देखना हो कि इस असमिका का हल किस तल में होगा, तो हमें क्या करना होगा? हम यहाँ पर देख सकते हैं कि यदि हम मूल बिंदु जो कि निचले अर्धतल में है, इसके निर्देशांकों को इस असमिका में रखें और देखें कि क्या ये निर्देशांक इस असमिका को संतुष्ट करते हैं या नहीं। तो चलिए यहाँ पर इन्हें रखते हैं। Y की जगह क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा और जीरो और यहाँ पर ये आ जाएगा, यानी कि जीरो दो से कम है। क्या ये सत्य है? यानी कि क्या जीरो दो से कम होता है? बिल्कुल, यानी कि ये असमिका सत्य सिद्ध हो गई। इसका मतलब है कि वो अर्धतल जिसमें मूल बिंदु था वो क्या हो जाएगा, इस असमिका का आलेखीय हल हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इस निचले अर्धतल को छायांकित कर देंगे।
तो यहाँ पर हमने इस असमिका का जो हल है उसे छायांकित कर दिया है।